ब्रेस्ट कैंसर का इलाज आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको कितना महंगा बना लेते हैं। अगर आप टाइम पे आ जाते हैं, डॉक्टर के पास टाइम पे पहुंच जाते हैं, छोटा इलाज होगा, छोटा ऑपरेशन होगा, जल्दी अस्पताल से छुट्टी होगी, कम दवाइयाँ लगेंगी और ख़र्चा बिल्कुल मिनिमल सा होगा, जैसे कि कोई भी आम ऑपरेशन होता है। लेकिन अगर आप इसी को बढ़ाते रहे, कोई और विधियाँ का इस्तेमाल करते रहे, ये सोच के कि इसमें दर्द तो हो नहीं रहा, डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता क्या है, तो वो धीरे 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 वो गांठ बढ़ती चले जाती है। ऐसे केस के अंदर आपका ऑपरेशन भी मुश्किल हो जाता है, जटिल भी हो जाता है, ब्रेस्ट को बचाना भी मुश्किल हो पाता है और सिर्फ ऑपरेशन से भी बात नहीं बनती, उसमें आपको फिर chemotherapy, रेडियोथेरेपी और बाकी सारी विधियों का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये खर्चा आपका अपने आप बढ़ जाता है। अब सीधी सी बात यह है कि अगर आप पहली स्टेज पे आए हैं तो आपको बिल्कुल मिनिमल खर्चे में आपका ब्रेस्ट कैंसर का ऑपरेशन हो सकता है। लेकिन अगर आप आए ही तीसरी या चौथी अवस्था में हैं तो उस केस के अंदर आपको कैंसर से लड़ने के लिए surgery की, chemotherapy की, रेडियोथेरेपी की, हार्मोनल थेरेपी की और और भी ना जाने कई कई जो साइंटिफिक तरीके जो आजकल आ रहे हैं उनकी भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो जितनी जल्दी दिखाएंगे खर्चा आपका उतना ही कम होगा। ब्रेस्ट कैंसर की जो चार अवस्थाएं हैं, पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। अगर पहली अवस्था में कैंसर की कंप्लीट ट्रीटमेंट हो जाए किसी कैंसर स्पेशलिस्ट द्वारा, तो उसमें सर्वाइवल रेट, जिसे हम कहते हैं कि भाई 98 टू 100 परसेंट तक है। दूसरी स्टेज में अगर पेशेंट आके इलाज कराता है तो भी उसका सर्वाइवल रेट मोर देन 95 परसेंट है। जैसे जैसे तीसरी चौथी अवस्था में मरीज बढ़ता चला जाता है, सर्वाइवल रेट डिक्रीज़ करता चला जाता है, वो घट के 50, 60, 40 परसेंट तक भी आ जाता है। लेकिन 40 परसेंट का मतलब ये है कि अगर आप चौथी अवस्था में आ गए हैं तो भी और कंप्लीट इलाज कर लिया है आपने, तो 40 प्रतिशत लोग फिर भी पाँच साल के बाद कैंसर रहित रह सकते हैं। अगर चौथी अवस्था में भी हम इलाज करते हैं तो भी उसके अंदर सर्वाइवल रेट हमारा 35-40 प्रतिशत है। इसका मतलब ये है, इससे हताश होने की ज़रूरत नहीं है कि ये घट के 30-40 प्रतिशत रह गया है, क्योंकि ये हम कभी भी डिसाइड नहीं कर पाते कि कौन सा मरीज़ 30-40 प्रतिशत की कैटेगरी में आएगा या वो 50-60 प्रतिशत की कैटेगरी में आएगा। तो जो 30-40 प्रतिशत लोग हैं वो इलाज के बाद फिर भी कैंसर रहित रह सकते हैं।